हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बताएंगे टैंक tank में पाइप जॉइंट कैसे करें और tank में ये टैंक निप्पल कैसे लगाएं और tank में hole kaise karen. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको पूरी फुल डिटेल से बताएंगे। ये दोस्तों मेरे पास जीआई का पाइप है जिससे मैं होल कर रहा हूँ। ये मैंने अच्छी तरीके से गर्म करा है गैस पर और प्लायर की सहायता से मैं इसको पकड़कर सुराख कर रहा हूँ, देख सकते हो आप। दोस्तों ये काफ़ी गर्म है और बहुत हार्ड है। देखो ये जो है इसमें सुराख हो गया है। अब इस सुराख को हम ब्लेड की सहायता से अच्छी तरीके से इसके रेशे जो है साफ़ करेंगे, क्योंकि दोस्तों इसके अगर एक भी रेशा खड़ा रह गया तो उस पर जो है वार्सल ऊंचा नीचा हो जाएगा। अच्छी तरीके से प्लान करेंगे या फिर आपके पास रेकमाल हो रेकमाल से कर लें, मोटा रेकमाल सौ नंबर का, और आरी के ब्लेड से तो बहुत ही अच्छा साफ़ होता है। जब तक मैं इसको साफ़ करूं दोस्तों हमारी इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें हमारी वीडियो कैसी लग रही है। अब दोस्तों अंदर की सहायता से भी इसको साफ़ करेंगे। अब ये मैं देखो अंदर से साफ़ कर रहा हूँ इसके रेशे जो हैं। बाकी जब लास्ट में टैंक निप्पल लगाऊंगा थोड़े जब कर देंगे अच्छी तरीके से। अब दोस्तों ये मैंने इसकी सफाई कर दी है। अब मेरे नीचे का जो है आउटपुट आउटपुट सुराख लगना बाकी रह गया है। अब मैं अब अब मैं जो है इस tank से ये मेरे मेरा सुराख ये ऊपर के हो गए हैं, एक इनपुट है और एक ओवरफ्लो का, ये दोनों रेडी हो गए हैं। अब मैं इसका जो आउटपुट सुराख होता है नीचे वाला जिससे पानी जाता है उस सुराख को करूँगा। ये देखो दोस्तों ये मेरा पाइप फिर से गर्म होके आ गया है। अब ये सुराख मैं करने के लिए रेडी हूँ। अब इस सुराख को किस हिसाब से करना है दोस्तों, इस सुराख को बीच सेंटर में करना है, क्योंकि इसका जो अंदर की जो वार्सल होता है वो अगर आप ज़्यादा नीचे करोगे तो वो उस पर जो है गोलाई पर या फिर उससे टकरा जाएगा और उसका लेवल नहीं मिल पाएगा। तो दोस्तों इसका जो बीच सेंटर दिया गया है इसके सुराख के लिए ही दिया गया है। ये दोस्तों इसका सुराख भी हो चुका है। देखो दोस्तों अच्छी तरीके से देखो, काफ़ी गर्म पाइप है, ज़्यादा बड़ा नहीं करना है कि बार बार जैसे मैं कर रहा हूँ इतना बड़ा नहीं करना है, बिल्कुल एक बार करना, दो बार करना, तो ये इसका सुराख फिक्स हो जाएगा। दोस्तों इसके जो है अब रेशे साफ़ करने हैं, गरम गरम पर जो है अच्छी तरीके से साफ़ हो जाते हैं, ठंडा होने पर काफ़ी परेशानी पड़ती है। तो जैसा कि देख सकते हो ये रेशे कर दिए हैं मैंने साफ़। अब मैं इसके अंदर जा कर के देखता हूँ, देखो इसके अंदर भी रेशे हैं, ये मैं इन रेशों को भी साफ़ कर रहा हूँ।
इन रेसों को भी अच्छी तरीके से साफ़ करना है, इसमें आ, लालच नहीं करना है क्योंकि ऊपर वाला एक फेरे को चल जाता है ये रेसे जो हैं, और नीचे वाले नहीं चल पाते। अब दोस्तों देख सकते हो ये रेसे तो मैंने कर दिए हैं साफ़। अब मुझे जो है tank में टैंक निप्पल लगाने हैं। अब ये मैं टैंक निप्पल लगाऊंगा और फिर इसको पेपरिंच की सहायता से पेपरिंच की सहायता से इसकी ज़रूरत अनुसार खींचूंगा, यानी कि टाइट करूंगा। ये सबसे पहले ये जो मैं लगा रहा हूँ ये ओवरफ्लो का है, और जो समरसेबल का पानी आएगा वो ऊपर वाला टैंक निप्पल है जो इसके ऊपर लगेगा। और जैसे ही टैंक भर जाएगा तो नीचे वाला जो लगाया है तो उसमें को जो है ओवरफ्लो पानी निकलेगा। और जो ये मैं आप खींच रहा हूँ इस टैंक निप्पल में आपने समरसेबल का जो मेन पाइप है वो लगाना है। ये दोस्तों लगा रहे हैं देखो। अब पेपरिंच की सहायता से इसकी ज़रूरत अनुसार टाइट करें, ऐसा ना करें ज़्यादा टाइट करें और ये टूट के आपके हाथ में आ जाए। दोनों को धीरे धीरे से टाइट करें। अब दोस्तों मुझे जो लगाना है आउटपुट टैंक निप्पल लगाना है, वो नीचे से लगेगा। ये देखो इस कोने पे लगेगा। ये अच्छी तरीके से तो मैंने क्लीन कर लिया था। और इसका एक वार्सल इसके साथ लगाना है और एक वार्सल दूसरी साइड लगाना है। अब मैं जाता हूँ इसके अंदर टैंक निप्पल के। ये दोस्तों मैं टैंक निप्पल अब जो है मैं अंदर से इसका वार्सल लगा रहा हूँ। देखिए भाई मैंने ये वार्सल लगा दिया है, इसकी डिबरी टाइट कर रहा हूँ। अब मैं पेपरिंच की सहायता से इसको अच्छी तरीके से टाइट करूँगा। इतनी भी अच्छी तरीके से नहीं कि टूट के हाथ में आ जाए, इसकी ज़रूरत अनुसार ही करना। अब दोस्तों हमारे टैंक निप्पल विप्पल सब लग के तैयार हो गया है। अब हमने रख दिया है इसे छत पर। अब हम लगाएंगे सबसे पहले इसमें एक इंची का वाल, और इस वाल को इस हिसाब से लगाना है, अगर ये कभी ख़राब भी हो जाए तो हम दूसरा वाल आसानी से जॉइंट कर लें। तो ये दोस्तों मैंने पाँच इंची का टुकड़ा ले लिया है। पाँच इंची का टुकड़ा कट करके इस वाल में लगाना है। वाल इस हिसाब से लगाएं कि हमारा वाल सीधा हाथ पर को खोले और उल्टे पर बंद हो, क्योंकि दोस्तों दो बहुत से लोग धोखा खाते हैं उल्टे पर लगाने पर उल्टा जैसा खुल गया तो उल्टे की तरफ को ताकत लगाते हैं और उसका हत्था टूट के हाथ में आ जाता है। तो देखिए दोस्तों, ये जो है हमारा अभी जो है वाल लगकर तैयार हो गया है। अब हमने लगानी है इसमें एक यूनियन, जिससे कि हम टैंक को खोल सकें, आगे पीछे कर सकें या हटा बचा सकें या चेंज कर सकें। जैसे हमारा टैंक ख़राब हो जाता है तो हम यहाँ से ही चेंज कर लेंगे इसे खोल करके। और जैसे यूनियन खोलेंगे तो यूनियन खोल के जो है हमारे पूरा सिस्टम जो है आसानी से खुल जाएगा। दोस्तों ये टुकड़ा भी मैंने देखो आठ इंची का ले लिया है। इसको भी इसी हिसाब से लगाना है कि हमारा जो समर यूनियन है सही आए। अब ये यूनियन हमने लगा दी है, सॉरी यूनियन लगा रहे हैं। अब इसको अच्छी तरीके से सोलवेंट लगानी है। सोलवेंट लगा के यूनियन को बिल्कुल फिक्स कर देना है। और ये दोस्तों ये लेवल अपना आप ही उस लेवल पर जाएगा जहाँ पर हमारा पाइप है। वैसे मैंने इसे लेवल से ही काटा है। अब इसको काटेंगे दोस्तों, ये हमारा पंद्रह इंची है। पंद्रह इंची पाइप काट करके ये जो हमारा आउटपुट पानी है, आउटपुट का पाइप है, इस पाइप में लगाएंगे। आउटपुट के पाइप में दोस्तों अब इसका लेवल मिला लेंगे। अगर पाइप कटना मांग रहा है लेवल के अनुसार तो उसको काट देंगे, अगर नहीं मांग रहा कटने का हिसाब तो नहीं काटेंगे। तो दोस्तों देखो ये तो सही है। अब इस पर लगाएंगे एक टी, इस पर एक एक इंची की प्लेन टी लगाएंगे और एक का मुंह ऊपर करना है, एक और दो हिस्सों को इन दोनों पाइपों में ज्वाइंट करना है। दोस्तों अच्छी तरीके से जॉइंट लगानी है क्योंकि यही मेन पाइप होता है। इसमें चौबीस घंटे पाइप रहेगा, जो ऊपर वाला पाइप है उसमें जब समरसेबल चलेगा जब ही रहेगा। ये दोस्तों देखो अच्छी तरीके से मैं मैंने जो है सेट कर दी है। अब इसमें गैस का पाइप लगाना है दोस्तों। यहाँ पर लेवल नहीं मिल पा रहा है क्योंकि यूनियन आ गई है। अगर पाइप थोड़ा बड़ा होता जहाँ कोई स्पीड लेवल हमारा आ जाता तो मिल जाती, लेवल के अनुसार टी को ऊपर नीचे कर लेते। अब दोस्तों टैंक की हाइट से ऊपर में कम से कम छः इंची ऊपर लगाना है टैंक की ढक्कन की हाइट से। इस पाइप को काटना है। ये पाइप जो अब हम लगाएंगे जहाँ पर हमने अभी टी लगाई थी, काट करके अब लगाएंगे तो जहाँ पर टी लगाई थी तो ये जो हमारा पाइप है ये गैस का काम करेगा। कभी भी इसमें पानी हवा की गांठ नहीं बनेगी, क्योंकि अगर इस पाइप को नहीं लगाते हैं तो हमारा जो टैंक में गैस बन जाती है और पानी नीचे नहीं जाता है। अब दोस्तों ये हमारा प्रोसेस हो गया है। अब हम पाँच पाँच इंची के टुकड़े काटेंगे और वो टैंक निप्पल और एक एल्बो में लगाकर इसे टैंक निप्पल में लगाएंगे जो हमारा समरसेबल का इनपुट पानी आ रहा है।
ये दोस्तों अभी इसे चिपकाएंगे नहीं, ये ऐसे ही रखेंगे। पहले इसकी मापिंग करेंगे, इंची टेप से मापिंग करके जब इसको लास्ट में चिपकाना है। ये मैंने माप लिया है दोस्तों, मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अब इन दोनों सिरों को जो है सोलवेंट की सहायता से चिपका देंगे। मैंने सोलवेंट से जो चिपका दिया है। अब हमारे दो सिरे रह गए, इन दोनों सिरों को एक साथ चिपकाना है आपने। ये आगे पीछे भी चिपकाओगे तो भी कोई परेशानी नहीं है, मगर एक साथ चिपकाओगे तो भी कोई परेशानी नहीं। ये हमारा रेडी हो गया है, ये देखो। अब दोस्तों इस, इसको स्पीड लेवल रख के देखना है ये हमारा पाइप सीधा है या नहीं। सीधा करके और पाइप की तरफ से एक उंगली से पकड़ के आपने निशान लगाना है। ये हमने इसमें जो है निशान लगा दिया है दोस्तों। ये हमारा पाइप है, इसको हमने कट भी कर लिया है। अब दोस्तों इस पाइप में हमने लगानी है एक इंची की एल्बो। अच्छी तरीके से जॉइंट करेंगे इसको। ये हमने एक इंची की एल्बो लगा ली है, बिल्कुल फिट हो गया है भाई। अब इन दोनों पाइपों को जो है, जब ये हमारा फिट हो गया, इन दोनों पाइपों को अच्छी तरीके से किसी चीज़ से बांध देंगे, नहीं तो बंदर वंदर आकर कर जो हिलाते हैं तो बहुत ताकत होती है बंदरों में। और ये हमने देखो इस पर लगा दी एक एल्बो, यहाँ पर आप टी लगा सकते हैं, हमारे पास टी जो है ख़त्म हो गई है। अब दोस्तों ओवरफ्लो पाइप लगाना है हमने। ओवरफ्लो पाइप में भी आप आठ इंच का या छः इंची का टुकड़ा काट करके इसको लगाएं, जो कि हमारा टैंक से थोड़ा गैप रहे उसका जो ओवरफ्लो पानी गिरे। और ओवरफ्लो पाइप आपने ऐसे फिट करना है, ऐसी जगह सुराख करना है जो जहाँ पर आपका पतलाना आता हो। ये मेरा पाइप का जो है पतलाना इधर ही आ रहा है, जो पाइप का मुंह है जिससे पूरी छत का पाइप जाएगा वो इसी कोने पे है, तो मैंने इसीलिए यहाँ पर इसका जो है ओवरफ्लो का सुराख करा है। अगर दूसरी साइड होता तो मैं दूसरी साइड करता, आप भी ऐसा ही करें। देख सकते हो दोस्तों ये मैंने ओवरफ्लो का जो है पाइप लगा दिया है। अब हमारी जो है टंकी बिल्कुल फिट हो। अब दोस्तों मैं बताऊंगा, ये मैंने टैंक निप्पल है, ये एक इंची का गेट वाल है और ये यूनियन टी और ये ऊपर को जो जा रहा है पाइप दोस्तों, ये गैस का और एक मैन पाइप है, ये पल्ला वाला मैन पाइप है और उल्ला वाला गैस का पाइप है। और गैस के पाइप को हमेशा टैंक के लेवल से ऊपर रखना है। और ये देखो ओवरफ्लो पाइप है, ये हमारा ओवरफ्लो पाइप नीचे गिरेगा। दोस्तों रात हो गई है इसलिए मैंने, मैंने कहा वीडियो पूरी हो जाए, मैं बना रहा हूँ। अब हमारे दोस्तों हमारे टैंक में पानी आ रहा है दोस्तों, हमारा टैंक हो गया तैयार रेडियो। हमारी जो वीडियो को जो है दोस्तों एक लाइक और कर देना प्लीज़, बहुत मेहनत से वीडियो बनती है।
कमेंट में अपनी राय।